आखिरकार भगवान ने हमारी सुन ली। सुरंग से बचाए गए मजदूरों के परिजनों ने जताई खुशी। उत्तराखंड के खीरा बेड़ा स्थित सिलक्यारा सुरंग में फंसे तीन श्रमिकों के परिवार के सदस्यों के चेहरे पर राहत और खुशी की लहर दौड़ गई, जब मंगलवार शाम को उनके बचाव की खबर रांची के बाहरी इलाके में स्थित इस गाँव में पहुँची। पचपन वर्षीय लकवाग्रस्त श्रवण बेदिया, जिनका इकलौता बेटा राजेंद्र वहाँ फंसा हुआ था, उनको लंबी निराशा के बाद चेहरे पर कुछ राहत के साथ अपनी झोपड़ी के बाहर व्हील चेयर पर देखा गया। 22 वर्षीय राजेंद्र के अलावा गाँव के दो अन्य लोग, सुखराम और अनिल, जिनकी उम्र लगभग 20 वर्ष के आसपास थी, सत्रह दिनों तक सुरंग के अंदर फंसे रहे। उत्तरकाशी में सुरंग के बाहर डेरा डाले हुए अनिल के भाई सुनील ने रुंधी आवाज में बताया, आखिरकार भगवान ने हमारी सुन ली, मेरे भाई को बचाया जा सका। मैं अस्पताल ले जाते समय एंबुलेंस में उसके साथ हूँ। ये पूछे जाने पर कि कौन सा अस्पताल है, उन्होंने कहा कि ये उन्हें स्पष्ट नहीं है, लेकिन उनके भाई की हालत स्थिर है। पिछले एक सप्ताह से चिंतित सुनील सुरंग के अंदर फंसे 40 अन्य श्रमिकों के साथ उस स्थान पर रह रहा था, जहाँ उसका भाई रह रहा था। सबसे कठिन समय का था अनुभव। सुनील जो ऐसी परियोजनाओं में भी काम करते हैं, उन्होंने कहा कि ये उनके जीवन का सबसे कठिन समय था, जब उनके बूढ़े माता-पिता की देखभाल करने वाला कोई नहीं बचा था, जो सदमे की स्थिति में थे। उन्होंने कहा, मैं किसी तरह उत्तरकाशी की यात्रा के लिए धन की व्यवस्था कर सका। यहाँ खीरा बेड़ा में जश्न का माहौल था और ग्रामीणों ने लड्डू बांटे। सुखराम की लकवाग्रस्त मां पार्वती, जो आपदा के बारे में पता चलने के बाद से गमगीन थीं, अपनी भावनाओं को व्यक्त करने के लिए बहुत खुश थीं। अनिल के घर से जहाँ उसकी दुखी मां ने पिछले दो सप्ताह से कुछ भी नहीं पकाया है और परिवार अपने पड़ोसियों द्वारा दिए जाने वाले भोजन पर ही जीवित है। बचाव की खबर टीवी पर दिखाए जाने पर ग्रामीण एकत्र हो गए। दिवाली के दिन से जारी था बचाव कार्य। बचाव प्रयास 12 नवंबर को शुरू हुए, जब उत्तराखंड के चार धाम मार्ग पर निर्माणाधीन सुरंग का एक हिस्सा भूस्खलन के बाद ढह गया, जिससे अंदर के श्रमिकों के लिए निकास बंद हो गया। सुखराम की बहन खुशबू ने कहा कि उनके गाँव में सभी लोग जश्न मना रहे थे। एक ग्रामीण राम कुमार बेदिया के अनुसार 18 से 23 वर्ष के बीच के 13 लोगों का एक समूह सुरंग पर काम करने के लिए 1 नवंबर को खीरा बेड़ा से निकला था। जब आपदा आई तो उनमें से तीन अंदर काम कर रहे थे।
आपको हमारी ये रिपोर्ट कैसी लगी कमेंट बॉक्स में अपनी प्रतिक्रिया जरूर दें। यदि आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज ही सब्सक्राइब करें और ऐसी ताज़ा तरीन और रोचक जानकारियाँ प्राप्त करते रहें।